हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए ऐसी रेसिपी लेकर आई हूँ जिसे देखते ही आप तुरंत बनाओगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर तो हमने एक कटोरी चावल लिया है, बचे हुए चावल, जो कि अक्सर हम या तो फेंक देते हैं या तो फ्राई करके खा लेते हैं। तो वही चावल हमने बचे हुए चावल लिया है और एक कटोरी थे ये, और इसको मिक्सी के जार में डाल देंगे, सीधा मिक्सी के जार में डाल देंगे। इसमें पानी डालेंगे तो पानी इसमें थोड़ा सा हम पानी डाल देंगे। तो हमने पानी डालकर जार का ढक्कन बंद कर दिया है और इसको पीस लेते हैं, एकदम महीन पीसिएगा। तो देख लीजिएगा इस तरह से हमने इसको पीस कर तैयार कर लिया है और इसको दूसरे बाउल पे ट्रांसफ़र कर दिया है। उसके बाद हमने एक कटोरी सूजी लिया है, यहाँ पर हमने बारीक सूजी का प्रयोग किया है। तो उसके बाद हमने इस तरह से इसे मिक्स करना है। तो इस तरह से चलाते हुए इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे दोनों को, ताकि अच्छे से मिक्स हो जाए। तो देख लीजिए अच्छे से मिक्स हो गया है। यहाँ पर हमने लिया है एक गाजर को कद्दूकस कर लिया था, बड़े साइज की गाजर थी तो उसको डाल दिया है। ये पत्ता गोभी है कद्दूकस किया हुआ, तो उसको भी यहाँ पर हमने डाल दिया है। ये हरे मटर है, तो हरे मटर को हमने दरदरा पीस लिया था, तो इस तरह से दरदरा पिसा हुआ हरा मटर डाल दिया है। थोड़ी सी प्याज है एक मीडियम साइज की, उसको भी कद्दूकस करके हमने डाल दिया है। और हरे मिर्च है तो दो से तीन हरे मिर्च को हमने काट कर इस तरह से डाल दिया है। आपको जो सब्जी सब्जियाँ ना पसंद हो उसको हटा भी सकते हो। उसके बाद हमने लिया है काला नमक, तो एक चम्मच हमने काला नमक लिया है। उसके बाद हमने जीरा डाला है। उसके बाद हम डाल देंगे ढेर सारी हरी धनिया। तो हरी धनिया से ना टेस्ट बहुत अच्छा आता है, इसलिए हमने हरी धनिया डाला है। यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, तो लाल मिर्च पाउडर हमने थोड़ा कम डाला है, आप चाहो तो ज़्यादा डाल सकते हो अगर ज़्यादा तीखा खाते हो। मैं यहाँ पर बच्चों के लिए भी बना रही हूँ तो इसलिए थोड़ा कम डाली हूँ। फिर धनिया पाउडर डाले हैं, थोड़ा सा गरम मसाला डाल दिया है। डालने के बाद इसमें नमक भी डालेंगे थोड़ा सा, क्योंकि हमने काला नमक डाला है तो सादा नमक थोड़ा कम ही डालेंगे, तो नमक भी डाल दिया है हमने। सारी चीज़ें डालने के बाद इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो इस तरह से हम मिक्स कर लेंगे, बहुत ही अच्छे से ये मिक्स हो जाएंगे। अगर आपको पानी कम लगे तो थोड़ा सा मिला लीजिएगा, और याद रखिएगा ज़्यादा पानी मत मिलाइएगा, क्योंकि सब्जियां भी यहाँ पे पानी छोड़ेंगी, तो उस हिसाब से रखिएगा। तो देख लीजिए मैं यहाँ पर पानी नहीं मिला रही हूँ बिल्कुल भी, तो क्योंकि सब्जियाँ भी पानी छोड़ेंगी। तो ये हमारा अच्छे से मिक्स हो चुका है, आप लोग देख सकते हो। और उसके बाद हम इसको ढक कर रख देंगे रेस्ट के लिए। तो इसको पाँच से सात मिनट के लिए मैं रेस्ट के लिए रख देती हूँ। तो पाँच से सात मिनट हो चुके हैं, हमारा ये रेस्ट कर चुका है। सूजी भी अच्छे से फूल गई होगी, सब्जियों ने भी पानी छोड़ दिया। यदि आप पर पानी कम लगे तो आप थोड़ा सा मिला लीजिएगा। उसके बाद इस तरह से मैंने कढ़ाई रख दिया है, तेल गरम हो चुका है तो वहाँ पर ग्लास पे हम इसको भर लेंगे। तो इस तरह से हमने ग्लास पे भर लिया है और इस तरह से बहुत ही आसानी से डालेंगे। देख लीजिएगा, ऐसे मैं डाल देती हूँ। तो एक बारी में हमारे जितने आएँगे उतने डाल देंगे। आपके यदि कम आए तो कम भी डाल दीजिएगा और इसको ये पता जो मोटा होगा ना तो उसको इस तरह से हम चम्मच की सहायता से थोड़ा फैला देंगे। ज़्यादा नहीं फैलाएँगे, ज़्यादा पतला भी मत रखिएगा, थोड़ा सा फैला देंगे। तो हमने थोड़ा सा फैला दिया है, बाकी के भी सारे हम डाल देंगे। तो देख लीजिएगा हमने सारा डाल दिया है। इससे ना ग्लास से बहुत ही आसानी से हो जाता है और बहुत ही जल्दी हो जाता है। आप चाहो तो चम्मच से भी डाल सकते हो, पर मैंने ग्लास से डाला, बहुत ही जल्दी हो गया और बहुत ही आसानी से हो गया। तो देख लीजिएगा हमने डाल दिया। उसके बाद इस तरह से हम पलट देंगे, बहुत ही आसानी से ये पलट जाएँगे। और गैस को मीडियम रखिएगा और जो हमारे होते जाएँगे उनको हम पलटते जाएँगे। तो इस तरह से हम पलटते जाएँगे और सारों को हम पलट देंगे और पलट कर इनको अलट पलट कर दोनों तरफ़ से गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे से सेक लेंगे। तो फ्रेंड्स, यदि आप लोगों को हमारा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़रूर लाइक करना, शेयर करना, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को ज़रूर दबाना ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप सबको मिल सके। तो देख लीजिएगा फ्रेंड्स, ये गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं तो अब हम इनको निकाल लेते हैं। तो बहुत ही आसानी से और बहुत ही कम समय में ये सब्जियों का और बची हुई चावल का नाश्ता बनकर तैयार हो जाता है और बच्चे बहुत ही इसे पसंद करते हैं। तो देख, मैंने एक बार के निकाल दिया है और दूसरी बारी के भी डाल दिया है। तो इसी तरह से मैं करके सारे बना लूँगी जो कि बहुत ही आसानी से बन जाएँगे। तो फ्रेंड्स देख लीजिएगा, हमने सारे बना लिए हैं और सारे बनकर तैयार हो गए हैं, बहुत ही आसानी से बन गए हैं। तो फ्रेंड आप लोगों को अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक शेयर करना, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। चलिए चलते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय।